हेलो बच्चों, चलिए देखते हैं exercise 5.1 new NCERT math के अकॉर्डिंग क्वेश्चन नंबर वन क्या है।
In which of the following situations does the list of numbers involved make an arithmetic progression and why? यहाँ पे हमें कुछ सिचुएशंस दे रखी हैं, हमने उनको चेक करना है कि वो सिचुएशंस हमें Arithmetic Progression फॉर्म करके देती हैं या नहीं देती हैं। अगर देती हैं तो क्यों देती हैं। समझ में आ गई स्टेटमेंट? तो देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है इसके अंदर। पहली situation, the taxi fare after each kilometre when the fare is rupees 15 for the first kilometre and rupees 8 for each additional kilometre. उसने क्या कहा है सिचुएशन के अंदर कि एक टैक्सी का किराया है, पहले किलोमीटर के लिए 15 रुपीज है, सेकंड किलोमीटर के लिए 8 रुपीज ऐड हो जाएगा, फिर थर्ड किलोमीटर चलोगे आप तो 8 रुपीज और ऐड हो जाएगा, ऐसे 8 8 रुपीज ऐड होता रहेगा। तो आपने बताना है कि ये सिचुएशन एपी के अंदर है या नहीं है। तो इसको थोड़ा सा हल करके देखते हैं, सॉल्यूशन देखते हैं इसका। सबसे पहले देखो क्या है, taxi fare for first kilometre, first kilometre. इस तरीके से आपको अच्छे से स्टेटमेंट बना के लिखनी है, तभी आपके पूरे मार्क्स मिलेंगे। डायरेक्ट मत करना, सीधा पहले first kilometre equal to fifteen rupees, second के लिए इतना, ऐसे करोगे बच्चों मार्क्स कट जाएंगे। इसलिए अच्छे से स्टेटमेंट बना के करनी है। तो यहां पे क्या आ गया, फर्स्ट किलोमीटर के लिए कितनी रुपीज है, फिफ्टीन रुपीज। तो यहां पे हम क्या लिखेंगे, taxi fare for second kilometre. अगर दो किलोमीटर आप डिस्टेंस ट्रेवल करते हो तो आपको कितना किराया देना पड़ेगा, फिफ्टीन रुपीज तो थे ही हमारे, प्लस में सेकंड के लिए एट रुपीज और ऐड हो जाएंगे, तो कितने हो गए, ट्वेंटी थ्री रुपीज। अब आपने चेक करना है taxi fare for three kilometre. अगर आप तीन किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रेवल करते हो तो टैक्सी वाले को कितना किराया देना पड़ेगा बच्चों, टू किलोमीटर का ट्वेंटी थ्री तो था ही, थर्ड किलोमीटर के लिए एट रुपये और ऐड हो जाएंगे तो थर्टी वन रुपीज। एक और निकाल लेते हैं, taxi fare for four kilometre. अगर चार किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रेवल करते हो तो किराया क्या हो जाएगा, thirty one plus eight is equal to thirty nine rupees. तो हमारे पास जो सीरीज बनी वो क्या बन गई, फिफ्टीन, फेयर की जो सीरीज है फिफ्टीन, फिर ट्वेंटी थ्री, फिर थर्टी वन, फिर थर्टी नाइन, इस तरीके से। अब इसके अंदर ये क्या होती है बच्चों, फर्स्ट टर्म होती है जिसको हम ए से रिप्रेजेंट करते हैं, ये हमारी सेकंड टर्म होती है, इसको हम ए प्लस डी से भी रिप्रेजेंट करते हैं, थर्ड टर्म को ए प्लस टू डी से, फोर्थ टर्म को ए प्लस थ्री डी से। दूसरा तरीका क्या होता है, इसको हम ए वन मानते हैं, इसको ए टू, इसको ए थ्री, इसको ए फोर, मतलब first term, second term, third term और फोर्थ टर्म। अब हमने चेक करना है यहाँ पे कॉमन डिफरेंस।
कॉमन डिफरेंस, क्योंकि उसी से पता चलेगा हमें कि हमारी जो है ये एपी है या नहीं है। तो D is equal to किसके होता है बच्चों, A two minus A one के, second term minus first term. तो ए टू कितना है हमारा ट्वेंटी थ्री माइनस फिफ्टीन, तो कितना आ गया यहाँ पे एट रुपीज। फिर एक और देख लेते हैं A three minus A two करके, तो वो क्या आ जाएगा thirty one minus twenty three is equal to eight rupees. तो यहाँ पे क्या लिख देंगे हम, common difference is same, so this is an AP, this is an AP. बस रीजन भी लिख दिया, कॉमन डिफरेंस सेम है इसलिए ये क्या है, एक एपी सिचुएशन है। समझ में आ गया किस तरीके से करना है, ऐसे क्वेश्चन करोगे पूरे मार्क्स मिलेंगे। सेकंड पार्ट पे चलते हैं, क्या है, the amount of air present in a cylinder when a vacuum pump removes one five four of the air remaining in the cylinder at a time. क्या कहा है कि एक सिलेंडर के अंदर कुछ हमारी क्या है, गैस है, एयर है, और उसके बाद उसने क्या कहा है कि हर बार वैक्यूम पंप क्या करता है, वन फोर्थ गैस को, एयर को बाहर निकाल देता है। तो ये सिचुएशन हमारी एपी में होगी या नहीं होगी, तो चलिए देखते हैं। इसके करने के दो तरीके हैं। सबसे पहले देखो, बिल्कुल इजी वाला तरीका बताऊंगा। आप कोई भी फोर का मल्टीपल आप यहां पे नंबर एज्यूम कर लेंगे, क्योंकि वन फोर्थ निकालनी है ना, जिससे हमें फ्रैक्शन वैल्यू निकालने में इजी रहे। फोर का मल्टीपल क्या होता है, थोड़ा सा बड़ा ले लो, जैसे सिक्सटी फोर है, सिक्सटी फोर के बाद वन ट्वेंटी एट है, ऐसा कोई नंबर ले लेंगे हम। तो यहां पे क्या करेंगे, let air in cylinder, air in cylinder is equal to मान लो सिक्सटी फोर किलोग्राम। अब गैस है, एयर है, तो वो किलोग्राम में होती है सिलेंडर के अंदर, तो सिक्सटी फोर किलोग्राम हो गई। अब पहली बार क्या किया, इसका वन फोर्थ हमने क्या कर दिया, रिमूव आउट कर दिया। तो यहां पे क्या लिखेंगे हम, air after, air after one by four removal. तो कितनी हो जाएगी, सिक्सटी फोर का वन बाई फोर्थ क्या होगा बच्चों, sixty four into one by four, four से कट किया तो कितना आ गया सिक्सटीन, मतलब sixteen kilogram. Sixteen kilogram gas remove हो गई, तो कितनी बची हमारे पास, सिक्सटी फोर माइनस सिक्सटीन, तो कितना आ गया यहाँ पे फोर्टी एट किलोग्राम गैस रह गई हमारी सिलेंडर के अंदर। फिर हमने क्या किया, after air after air after one by four removal, फिर अब दोबारा क्या किया, वन फोर्थ जो है उसकी हमने एयर को बाहर निकाला। अब कितनी बची हुई है हमारे पास, फोर्टी एट, इसका वन फोर्थ क्या हो जाएगा, फोर से डिवाइड कर लो, तो यहां पे क्या आ गया, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, ट्वेल्व किलोग्राम निकल गई। अब ट्वेल्व किलोग्राम निकल गई तो क्या हो गया बच्चों, फोर्टी एट थी, इसमें से ट्वेल्व गई तो कितना बच गया हमारे पास, थर्टी सिक्स किलोग्राम। अब सिलेंडर के अंदर है थर्टी सिक्स किलोग्राम। एक बार और देख लेते हैं, air after One by four removal. Thirty six का वन बाय फोर देखो बच्चों अब क्या होगा, फोर से इसको कट किया, फोर नाइन जा, तो कितनी आ गई, नाइन किलोग्राम गैस निकली अब की बार। तो कितनी आई यहाँ पे, thirty six minus nine is equal to क्या हो गया, ट्वेंटी फाइव किलोग्राम। तो हमारी जो सीरीज बनी गैस की वो क्या बनी है, ध्यान से देखो, सिक्सटी फोर, फिर फोर्टी एट, फिर थर्टी सिक्स, फिर ट्वेंटी फाइव, इस तरीके से। अब यहां पे देखो आपको क्लियरली नजर आ रहा है D common difference, second term minus first term, तो क्या होगा फोर्टी एट माइनस सिक्सटी फोर, तो कितना आया यहाँ पे, इसको डिफरेंस देखेंगे तो हमारा कितना आ गया यहाँ पे सिक्सटीन के जी, माइनस का सिक्सटीन। फिर हमने क्या करना है, थर्टी सिक्स माइनस फोर्टी एट करना है, थर्ड टर्म माइनस सेकंड, तो ये कितना आ जाएगा माइनस का ट्वेल्व के जी। अब कॉमन डिफरेंस सेम नहीं है तो यहां पे क्या लिखेंगे, common difference is not same, so this is not an AP. तो ये सिचुएशन हमारी एपी के अंदर नहीं है। क्लियर हो गया। थर्ड पार्ट पे चलते हैं। थर्ड पार्ट में क्या दिया है, the cost of digging a well after every metre of digging when it cost rupees one fifty for the first metre and raise by fifty rupees for each subsequent metre. एक कुआं खोदना है, उसकी डिगिंग की कॉस्ट, खोदने की कॉस्ट बता रखी है कि फर्स्ट मीटर, पहला मीटर अगर हम गहराई तक खोद देंगे तो वन फिफ्टी रुपीज चार्ज करेंगे, और जैसे जैसे हमारा कुएं की गहराई बढ़ती जाएगी हर मीटर पे पचास रुपए ज्यादा बढ़ते चले जाएंगे। तो हमने इस सिचुएशन को देखना है कि ये एपी में है या नहीं है। तो सिंपल सा तरीका है, देखो क्या करेंगे यहाँ पे सॉल्यूशन इसका। सबसे पहले क्या लिखेंगे, cost of digging one metre, cost of digging one metre कितने रुपए चार्ज करते हैं, वन फिफ्टी रुपीज। एक मीटर अगर आपने कुआं खुदवाना है तो डेढ़ सौ रुपए आपके लगेंगे। तो cost of digging two metre, अगर दो मीटर की गहराई तक खुदवाना है तो वन फिफ्टी तो पहले मीटर के लिए लग गए, और सेकंड मीटर के लिए उसने क्या कहा है, पचास रुपए और एक्स्ट्रा लगेंगे आपके। तो उसने क्या टोटल कितना लग गया अब, टू हंड्रेड रुपीज। फिर क्या है, cost of digging three metre, अगर तीन मीटर की गहराई तक कुआं खुदवाना है तो क्या हो गए, टू हंड्रेड तो पहले लग चुके ऊपर ले दो मीटर के, पचास रुपए और लगेंगे आपके एक्स्ट्रा फिफ्टी रुपीज, तो कितने हो गए, टू फिफ्टी रुपीज। आगे सिचुएशन, तो हमारे पास जो आ गई वैल्यूज वो क्या आ गई, one fifty comma two hundred comma two fifty. Three या फोर टर्म्स निकाल लेंगे, सफिशियंट है। अब ये हमारी फर्स्ट टर्म है ए वन, ये ए टू, ये ए थ्री। अब कॉमन डिफरेंस कैसे निकलेगा, D is equal to A two minus A one करके, तो यहां पे क्या हो जाएगा, two hundred minus one fifty is equal to क्या आ गया, फिफ्टी रुपीज।
फिर क्या करेंगे, एक बार और कॉमन डिफरेंस निकालते हैं, थर्ड टर्म माइनस में सेकंड टर्म। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, 250 minus 200 is equal to क्या आ गया, 50। तो कॉमन डिफरेंस देखो बच्चों सेम आ गया, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम, common difference, common difference is same, so this is an AP, this is an AP, Arithmetic Progression. तो ये सीरीज, ये सिचुएशन जो है Arithmetic Progression के अंदर आ जाएगी। क्लियर क्वेश्चन? कोई भी किसी प्रकार की भी प्रॉब्लम लगे ना, आप स्क्रीनशॉट लो, अंडरलाइन करो, व्हाट्सएप कर दो, मैं आपकी हेल्प करने के लिए रेडी बैठा हूं। मार्क्स नहीं कटने चाहिए, ठीक है। चैनल को रेगुलरली पढ़िए, चैनल से रेगुलरली वीडियो देखिए, कभी भी प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको। क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं, इसका फोर्थ पार्ट क्या है। Amount of money in the account every year when rupees 10,000 is deposited at a compound interest at 8% per annum. उसने क्या कहा है, अगर 10,000 रुपए को 8% पर एनम से अगर डिपॉजिट किया जाए तो जो अमाउंट बनता जाएगा हर साल, वो सिचुएशन किस में होगी, एपी में होगी या नहीं होगी। तो देखते हैं अभी इसके दो तरीके बताऊंगा मैं, यहाँ पे पोर्शन कर लिया हमने। फर्स्ट देखो क्या है, यहाँ पे अमाउंट जो है हमारे पास, प्रिंसिपल, क्या बोलते हैं इसको, प्रिंसिपल, क्लास एट्थ में पढ़े होंगे ना, 10,000 रुपीज, और rate of interest R is equal to क्या है, 8%, और ईयर क्या है, फर्स्ट ईयर के लिए देखना है हमें। तो कंपाउंड इंटरेस्ट का फॉर्मूला क्या होता है, amount is equal to principal into one plus R by hundred, इसकी पावर टी। यही तो पढ़ा था आपने कंपाउंड इंटरेस्ट का फॉर्मूला। तो फॉर फर्स्ट ईयर क्या होगा, फर्स्ट ईयर के लिए amount is equal to principal की वैल्यू क्या है, 10,000 into one plus eight by hundred, इसकी पावर 1 होगी ना। सोल आउट करने की जरूरत नहीं है। फॉर सेकेंड ईयर देख लो, दूसरे साल क्या हो जाएगा, amount is equal to 10,000 into one plus eight by hundred, इसकी पावर 2। थर्ड ईयर के लिए क्या हो जाएगा बच्चों, वो अमाउंट इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, 10,000 into one plus eight by hundred, इसकी पावर 3। ऐसे चलती जाएगी। अब यहां पे अगर आप कॉमन डिफरेंस की बात करोगे, ये हमारी फर्स्ट टर्म होगी, ये सेकंड, ये थर्ड, तो यहां पे देखोगे आप इनका डिफरेंस, ये इसकी पावर 1 है, इसकी पावर 2 है, इसकी पावर 3 है, तो कॉमन डिफरेंस यहाँ पे सेम नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम, common difference is not same, so it's not an AP.
अब आप ये सोच रहे होगे सर इसकी पावर वन है, इसकी पावर टू, इसकी पावर थ्री, इनका डिफरेंस तो वन वन का है तो एपी में होनी चाहिए। बट ध्यान से देखो, अगर मान लो मैं कह दूं टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, टू की पावर फोर, ये एपी में है या नहीं है? नहीं है। देखो टू की पावर टू कितना होगा फोर, टू की पावर थ्री कितना होगा एट, टू की पावर फोर कितना हो जाएगा हमारा सिक्सटीन। अब डिफरेंस देखो, इसमें फोर का डिफरेंस है, इसमें एट का डिफरेंस है, एपी में नहीं है ना, तो ऐसे अगर पावर इंक्रीज हो रही हो तो वो कभी भी एपी में नहीं होती। एक तो तरीका ये था। दूसरा तरीका देखो, प्रिंसिपल क्या है हमारा टेन थाउजेंड, रेट क्या है एट परसेंट, और इंटरेस्ट देख लेते हैं अब कितना आएगा हमारा। सिंपल इंटरेस्ट निकाल लो पहले, ten thousand into eight into one by hundred, two zero से टू जीरो कट गई, एट हंड्रेड रुपीज हो गया। तो हमारा जो यहाँ पे अमाउंट बना पहले ईयर के लिए ए वन लिख लेंगे उसको, तो कितना हो गया टेन थाउजेंड प्लस एट हंड्रेड, तो ये क्या हो गया टेन थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज। फिर हम सेकंड ईयर के निकाल लिए निकाल लेंगे तो ये हमारा क्या बन जाएगा, प्रिंसिपल बन जाएगा। तो सेकंड के लिए क्या हो जाएगा ten thousand eight hundred multiply eight multiply one by hundred, two zero से टू जीरो, यहाँ पे क्या आ गया एट एट जा सिक्सटी फोर, तो एक हजार चौसठ ये रुपये आ गए हमारे पास। यहाँ पे एट आएगा, एट हंड्रेड सिक्सटी फोर। अब एट हंड्रेड सिक्सटी फोर को इसमें ऐड करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, ये A two is equal to आ जाएगा हमारा, ये आ जाएगा, इसमें एट हंड्रेड सिक्सटी फोर ऐड करेंगे तो four six eight eight sixteen one, eleven thousand six hundred sixty four rupees. अब ये देखो पहले के लिए हमारे पास कितने रुपए थे टेन थाउजेंड, फिर हो गए टेन थाउजेंड एट हंड्रेड, फिर हो गए eleven thousand six hundred sixty four. इनका कॉमन डिफरेंस देख लो, D is equal to ten thousand eight hundred minus में टेन थाउजेंड, तो कितना आया एट हंड्रेड कॉमन डिफरेंस आया। फिर इसका कॉमन डिफरेंस देखो eleven thousand six hundred sixty four minus में टेन थाउजेंड एट हंड्रेड, तो यहाँ पे आ गया एट सिक्सटी फोर। तो यही बात आ गई ना, common difference is not same, that's why this is not a AP. Write first four term of the AP when the first term A and the common difference D are given as follow. हमें यहाँ पे फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस गिवन है किसी एपी का, तो उसकी पहली चार टर्म हमने यहाँ पे राइट डाउन करनी है। तो कैसे करेंगे ध्यान से देखो। कोई भी अगर एपी सीरीज होती है बच्चों आपके सामने, तो उसके अंदर क्या होता है term A one, A two, A three, A four, ऐसे ही तो लिखते जाते हो आप, आगे भी लिखनी हो कितनी भी लिख लो। अब जो ये हमारी फर्स्ट टर्म आती है वो किसके इक्वल होती है हमारी, ए के इक्वल होती है। सेकंड टर्म जो होती है हमारी वो किसके इक्वल होती है, ए प्लस डी के इक्वल होती है। थर्ड टर्म जो होती है उसमें फिर एक बार कॉमन डिफरेंस ऐड कर देंगे तो ए प्लस टू डी होगी।
फोर्थ टर्म जो निकलेगी वो क्या होगी, ए प्लस थ्री डी होगी। ऐसे निकलती जाती है, ये होती है हमारी एपी सीरीज। तो इसका यूज करते हुए हम अपने सारे के सारे कितने भी टर्म्स अपनी फाइंड आउट कर सकते हैं एपी की। समझ में आ गई ये बात, क्लियर है। अब यहां पे फर्स्ट पार्ट के अंदर आ जाओ, ए इज इक्वल टू हमें टेन दे रखा है, डी इज इक्वल टू क्या दे रखा है, ये भी टेन दे रखा है, ठीक है। तो यहां पे हमारी फर्स्ट टर्म क्या हो जाएगी, फर्स्ट टर्म ऑफ एपी किसके इक्वल होती है, ए के, और ए की वैल्यू हमें टेन दे रखी है, ये हो गई। Second term, second term of AP ऐसे लिखेंगे बिल्कुल अच्छे से, ए प्लस डी होती है तो क्या हो जाएगी हमारी ten plus ten is equal to twenty. फिर हमारी थर्ड टर्म निकालेंगे, थर्ड टर्म ऑफ एपी किसके इक्वल होती है हमारी ए प्लस टू डी। ध्यान से देखो, थर्ड टर्म में ए प्लस टू डी, तो क्या हो जाएगा हमारा ए की वैल्यू टेन प्लस में टू इंटू टेन, तो टेन टू जा ट्वेंटी और टेन क्या हो गया हमारा थर्टी। फोर्थ टर्म कैसे निकलेगी बच्चों, A plus three D is equal to क्या हो जाएगा ten plus three into ten, thirty और टेन क्या हो गया हमारा फोर्टी। तो एपी जो आ गई मेरी वो क्या आ गई टेन, ट्वेंटी, थर्टी और फोर्टी, ऐसे चलती जाएगी। एक तो ये तरीका था, अब दूसरा तरीका भी समझाऊंगा मैं आपको, ठीक है, जो आपको इजी लगे ना वो आप कर लेना। क्या होता है सेकंड जो मेथड है हमारा, उसके अंदर देखो हमें फर्स्ट टर्म क्या दे रखी है, a is equal to minus two दे रखा है और d is equal to हमें जीरो दे रखा है बच्चों, ठीक है। तो यहां पे हमारी फर्स्ट टर्म क्या होगी, first term a one is equal to किसके होता है, ए के, इसको ए वन ही तो बोलते हैं, इज इक्वल टू ए। तो यहां पे a one is equal to क्या हो गया माइनस टू। सेकेंड टर्म कैसे लिखी जाएगी हमारी, अब जो ए वन होता है ना हमारा, ए वन प्लस डी कर दो, तो यहां पे देखो ए वन की value minus two plus zero is equal to क्या हो गया माइनस टू आ गया, ये भी, ये हमारे पास क्या आएगा ए टू। फिर हमने थर्ड टर्म निकालनी है, थर्ड टर्म कैसे निकलेगी, A three is equal to क्या हो जाएगा ए टू प्लस डी, पिछली जो टर्म है उसमें डी ऐड कर लो, तो कितनी आ जाएगी यहाँ पे माइनस टू प्लस जीरो, ये भी कितना आ गया माइनस टू। फिर हमें फोर्थ टर्म निकालनी है, फोर्थ टर्म मतलब ए फोर निकलेगा। अब ए फोर कैसे निकलेगा, ए थ्री में डी ऐड कर लो, ए थ्री हमारी माइनस टू निकली है, इसमें जीरो ऐड करेंगे तो ये भी क्या आ गई माइनस टू। तो हमारी जो चारों टर्म आ गई वो क्या आ गई minus two, minus two, minus two, minus two, ये हमारी क्या बन गई एपी, और इसकी चारों टर्म आ गई हमारे पास। समझ में आ गया? जो भी आपको मेथड ठीक लगे आप एक मेथड को फॉलो कर लो, हमेशा उसी पे रहना बस, ताकि कंफ्यूजन ना हो। अब थर्ड वाले पार्ट में भी इस मेथड को अप्लाई करके देखते हैं एक बार। तो यहां पे हमारे पास क्या है थर्ड में, A is equal to four दे रखा है, D is equal to minus three दे रखा है बच्चों। तो यहां पे देखो हमारी फर्स्ट टर्म कैसे निकलेगी। फर्स्ट टर्म जिसको हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, ए वन से। A one is equal to A होता है, तो A one is equal to क्या हो गया हमारा यहाँ पे फोर आ गया। फिर हमने निकालनी है सेकेंड टर्म। सेकेंड टर्म को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, ए टू से। वो किसके होगी इक्वल, ए प्लस डी के, या फिर ए वन प्लस डी। जो हमारी फर्स्ट टर्म निकली है उसमें कॉमन डिफरेंस ऐड कर दो, तो कितना आ गया A two is equal to A one क्या है हमारा फोर था, कॉमन डिफरेंस हमारा क्या है माइनस थ्री, तो फोर माइनस थ्री क्या आ जाएगा हमारा माइनस का ओ प्लस का वन आ जाएगा, क्योंकि फोर में से थ्री गया वन बच गया। फिर थर्ड टर्म देखते हैं हम। थर्ड टर्म किसके इक्वल होगी, ए थ्री, वो किसके इक्वल होगी ए टू प्लस डी के। जो भी हमारी सेकंड टर्म है उसमें डी ऐड कर लो, तो कितना है ए टू वन था, कॉमन डिफरेंस हमारा माइनस थ्री है, वन माइनस थ्री कितना आ गया माइनस का टू आ गया, ए थ्री माइनस टू आ गया। अब फोर्थ टर्म देखते हैं हम, A four is equal to third term plus common difference. Third term कितनी निकली माइनस टू, प्लस में कॉमन डिफरेंस कितना था माइनस का थ्री, माइनस थ्री और माइनस टू कितना हो गया माइनस का फाइव। तो हमारी जो सीरीज आ गई वो क्या आ गई four one minus two minus five. These are the four term, this is the answer. आ गया समझ में? आपको मुझे कमेंट करके भी बताना है ये मेथड इजी है या ये मेथड इजी है। अब देखते हैं अपने फोर्थ और फिफ्थ पार्ट को। चलिए अब फोर्थ में क्या है, a equal to minus one, d equal to one by two. अब यहां पे निकालते हैं अपनी फर्स्ट टर्म। फर्स्ट टर्म किसके इक्वल होगी हमारी, ए के equal. A one is equal to A, तो क्या हो जाएगी हमारी माइनस वन, तो A one is equal to क्या आ गया माइनस वन आ गया। फिर हम निकालेंगे अपनी सेकेंड टर्म। सेकेंड टर्म कैसे निकलती है, A two is equal to या तो ए वन प्लस डी कर लो या फिर ए प्लस डी। मुझे ये मेथड अच्छा लगता है। पहली टर्म ए होगी, second term A plus D, third term A plus two D, फिर fourth term A plus three D. Zone सी भी टर्म निकालनी हो उससे एक कम मल्टीपल होता है डी का ऐड। तो यहाँ पे ए प्लस डी करेंगे, ए की वैल्यू क्या थी हमारी माइनस वन, और यहाँ पे प्लस में डी क्या है हमारा वन बाई टू। तो यहाँ पे माइनस वन में से वन बाई टू गया तो हमारा क्या आ गया माइनस का वन बाई टू आ गया। फिर हम निकालेंगे थर्ड टर्म। थर्ड टर्म क्या होती है हमारी A three is equal to A plus two D के। तो निकालते हैं यहाँ पे क्या आएगी, ए की वैल्यू क्या थी हमारी बच्चों माइनस वन प्लस में टू इंटू कॉमन डिफरेंस कितना है वन बाई टू, टू से टू कट गया, माइनस वन में से वन गया तो कितना आ गया जीरो। फिर हमें निकालनी है fourth term. Fourth term A four is equal to क्या होगा ए प्लस थ्री डी के।
तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ए की वैल्यू क्या थी माइनस वन प्लस में थ्री इंटू, बस इन वैल्यूज पे ध्यान रखना है, डी की वैल्यू वन बाई टू। तो यहाँ पे क्या आ गया मेरे पास माइनस वन प्लस में three by two, three by two में से माइनस वन गया तो कितना बचेगा वन बाई टू बचेगा। तो हमारी जो सीरीज आ गई वो क्या आ गई, फर्स्ट टर्म आई थी माइनस वन, फिर हमारी माइनस का वन बाई टू, फिर जीरो, फिर one by two. This is the answer. Clear है। लास्ट देखते हैं फिफ्थ पार्ट क्या है इसका। A is equal to given है माइनस का वन पॉइंट टू फाइव और D is equal to given है हमें माइनस का जीरो पॉइंट टू फाइव। अब इसके अंदर क्या करना है हमें, फर्स्ट टर्म देखेंगे हमारी, फर्स्ट टर्म तो किसके इक्वल होगी हमारी, ए के इक्वल होती है और वो कितना है माइनस का one point two five, first term आ गई। सेकंड टर्म क्या होगी बच्चों, क्या होती है ए प्लस डी। तो ए की वैल्यू क्या है माइनस का वन पॉइंट टू फाइव और डी की वैल्यू क्या है माइनस का जीरो पॉइंट टू फाइव, ऐड हो जाएंगे तो ये कितना हो जाएगा हमारा माइनस का वन पॉइंट फाइव जीरो। ठीक है, थर्ड टर्म पे देखते हैं हम, थर्ड टर्म क्या हो जाएगी ए प्लस टू डी, क्या होगी ए प्लस टू डी। तो यहां पे देखो ए की वैल्यू क्या है हमारी माइनस का वन पॉइंट टू फाइव और फिर प्लस में टू इंटू डी की वैल्यू क्या है माइनस का जीरो पॉइंट टू फाइव। तो बच्चों ध्यान से देखो क्या बन गया ये माइनस का वन पॉइंट टू फाइव और माइनस में पॉइंट टू फाइव की टू से मल्टीप्लाई होगी तो जीरो पॉइंट फाइव जीरो, ऐड होगा तो कितना हो गया माइनस का वन पॉइंट सेवन फाइव। ठीक है, फोर्थ टर्म देखते हैं हम क्या है। फोर्थ टर्म हमारी किसके इक्वल होती है ए प्लस थ्री डी के, तो कितना हो गया माइनस का वन पॉइंट टू फाइव प्लस में थ्री इंटू माइनस का जीरो पॉइंट टू फाइव, तो कितना हो गया माइनस का one point two five minus zero point seven five, क्योंकि ट्वेंटी फाइव थ्री जा क्या होता है सेवेंटी फाइव। तो यहाँ पे हमारे पास वैल्यू क्या आ गई माइनस का टू पॉइंट जीरो जीरो। तो हमारी फोर टर्म क्या आ गई, एक तो माइनस का वन पॉइंट टू फाइव आ गई, सेकेंड टर्म क्या आ गई माइनस का one point five zero, third term क्या आ गई माइनस का वन पॉइंट सेवन फाइव और फोर्थ टर्म क्या आ गई माइनस का two point zero zero. For the following APs write the first term and the common difference. हमें यहाँ पे कुछ एपी की सीरीज गिवन है, इनकी हमें फर्स्ट टर्म निकालनी है और कॉमन डिफरेंस फाइंड आउट करना है। तो कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। सबसे पहले फर्स्ट पार्ट देखो, यहाँ पे क्या गिवन है three comma one comma minus one comma minus three up to so on.
अब आपको ध्यान क्या देना है बच्चों, यहां पे हमें ऑलरेडी एपी सीरीज दे रखी है, तो हमें फर्स्ट टर्म निकालना और कॉमन डिफरेंस। तो हमारी फर्स्ट टर्म किसके इक्वल होती है, हमारी first term is equal to A क्या होती है, इस एपी की पहली टर्म उठा लो यहां से, क्या है थ्री, तो ए इज इक्वल टू क्या हो गया, थ्री हो गया। अब हमें निकालना है कॉमन डिफरेंस, तो common difference is equal to किसके होता है हमारा, D equal to A two minus A one. A two का मतलब होता है सेकंड टर्म, ए वन का मतलब होता है फर्स्ट टर्म। तो यहां पे क्या करेंगे, ए टू की वैल्यू क्या है वन माइनस ए वन की वैल्यू थ्री है, one minus three is equal to क्या हो गया, माइनस टू हो गया। अब हमें और ज्यादा कॉमन डिफरेंस निकालने की जरूरत नहीं है, कहीं आप ये सोचो कि ये इसको भी चेक करें इसको भी चेक करें, क्योंकि हमें ऑलरेडी एपी में दे रखी है, तो हम बस ऐसे ही कर लेंगे। ये हो गया आंसर। सेकंड पार्ट पे चलते हैं, क्या दे रखी है series, minus five, minus one, three और सेवन। यहां पे हमारी फर्स्ट टर्म क्या हो जाएगी, first term A is equal to क्या होगी यहां पे माइनस फाइव। फिर हमें निकालना है कॉमन डिफरेंस, तो common difference is equal to क्या हो जाएगा बच्चों हमारा, D is equal to A two minus A one, second term minus first term. Second term क्या है हमारी, माइनस वन है, माइनस ऑफ ए वन क्या है माइनस फाइव। इस चीज का बड़ा ध्यान देना है आपने, साइन माइनस का है तो माइनस ऑफ माइनस फाइव लिखेंगे, तो क्या आ गया यहाँ पे minus one plus five, five में से वन गया फोर आ गया। ये हो गया कॉमन डिफरेंस। क्लियर है। थर्ड पार्ट देखते हैं, क्या सीरीज है, one by three, five by three, nine by three, thirteen by three, up to so on. First term क्या हो जाएगी, बिल्कुल इजी है, एक मिनट में पहचान लोगे आप। जो भी हमारी एपी की पहली टर्म है, ए इज इक्वल टू क्या है, वन बाय थ्री है। कॉमन डिफरेंस की बात करूं मैं अगर, कॉमन डिफरेंस, तो d is equal to क्या हो जाएगा, A two minus A one के, ए टू माइनस ए वन। तो d is equal to क्या हो गया, five by three minus one by three. तो यहां पे क्या आएगा हमारा, एलसीएम आएगा थ्री, तो ऊपर आ गया five minus one, five minus one क्या हो गया फोर बाय थ्री। तो कॉमन डिफरेंस कितना आया बच्चों, फोर बाय थ्री आ गया। फोर्थ पार्ट देख लेते हैं इसका क्या है, सीरीज क्या गिवन है, zero point six, one point seven, two point eight, three point nine up to so on. First term क्या होती है, first term A is equal to zero point six हो गई। कॉमन डिफरेंस की अगर मैं बात करूं तो यहां पे क्या आएगा, कॉमन डिफरेंस D is equal to A two minus A one, second term minus first term. Second term क्या है 1.7, माइनस में क्या करेंगे 0.6, तो 1.7 में से 0.6 गया तो क्या आ गया 1.1 आ गया। देखो 7 में से 6 गया 1, 1 का हमारा 1 आ जाएगा, तो कॉमन डिफरेंस हो गया 1.1। Which of the following are APs? If they form an AP, find the common difference D and write 3 more terms. यहाँ पे क्या करना है, हमें कुछ सीरीज गिवन है, इनको चेक करना है कि ये एपी में है या नहीं है। अगर एपी में हो तो हमें कॉमन डिफरेंस राइट डाउन करना है क्या होगा, और अगली 3 टर्म इस सीरीज की निकाल के दिखानी है। तो चलिए देखते हैं कैसे करेंगे। सबसे पहले देखो फर्स्ट पार्ट में हमें क्या गिवन है, जो भी सीरीज गिवन है 2 4 8 16, ये हमारी फर्स्ट टर्म होती है, ये सेकंड टर्म, ये थर्ड टर्म, ये फोर्थ टर्म। इसको A one, A two, A three, A four ऐसे मानते हैं हम। सबसे पहले हमें देखना है कॉमन डिफरेंस किसके इक्वल होता है बच्चों हमारा A two minus A one के, क्योंकि कॉमन डिफरेंस से ही हमें पता चलेगा कि हमारी जो सीरीज जो है एपी में है या नहीं है। तो यहां पे क्या आ जाएगा, ए टू क्या है हमारा फोर माइनस टू, कितना आ गया टू आ गया। एक और कॉमन डिफरेंस चेक करेंगे, D is equal to eight minus four होगा, मतलब A three minus A two, तो कितना हो गया eight minus four is equal to क्या आ गया हमारा यहाँ पे फोर आ गया। तो कॉमन डिफरेंस देखो, पहली टू टर्म्स का तो टू था बच्चों, इनका कॉमन डिफरेंस क्या है हमारा फोर है, तो यहां पे क्या हो जाएगा, कॉमन डिफरेंस तो हमारा सेम है ही नहीं, तो यहां पे क्या लिखेंगे, common difference, common difference is not same, not same, so this is not an AP, this is not an AP series. बस ये काम करना है, तो हमें कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। सेकंड वाले में यहां पे प्रिंटिंग में मिस्टेक है थोड़ी सी, तो जो हमारी सीरीज है वो क्या है वो लिख लेते हैं एक बार। सेकंड वाले में हमारे पास जो सीरीज है वो है टू फाइव बाई टू, फिर था हमारा क्या है थ्री, और फिर सेवन बाई टू, ये सीरीज हमें गिवन है, इसको चेक करना है। इसके अंदर भी हमें क्या करना है बच्चों, कॉमन डिफरेंस देखना है। D is equal to क्या होगा, A two minus A one करेंगे। ए टू क्या है हमारा फाइव बाई टू माइनस में ए वन क्या है हमारा टू है, इसके अपॉन में वन मानना, एलसीएम देखते हैं क्या आएगा टू, तो five minus four is equal to क्या आ गया वन बाई टू आ गया। पहली टू टर्म्स का कॉमन डिफरेंस वन बाई टू है, फिर अगली टू टर्म्स का देख लेते हैं, थर्ड माइनस सेकंड, तो मतलब A three minus A two करेंगे, ये हो गया three minus five by two, इसके अपॉन में वन मानेंगे, तो यहाँ पे एलसीएम कितना आ गया टू, टू थ्री जा सिक्स माइनस फाइव, तो कितना आ गया वन बाई टू। अब ध्यान से देखो कॉमन डिफरेंस सेम आ गया, तो यहां पे हम क्या लिखेंगे इस सिचुएशन में, यहां पे लिखेंगे हम common difference, Common difference is same, so this is a AP, this is an AP. अब यहां पे d is equal to क्या है, वन बाई टू। एक तो हमें d निकालना था, ये निकाल दिया हमने। अब हमने क्या करना है, इससे आगे की टर्म निकालनी है बच्चों। क्या निकालनी है इससे आगे की, तीन टर्म। यहां पे देखो ये ए वन है, ये ए टू, ये ए थ्री, ये ए फोर, ये क्या निकलेगी ए फाइव। तो एक तो ए फाइव निकालना है, एक ए सिक्स निकालना है, एक ए सेवन निकालना है। ए फाइव किसके इक्वल होगा, ए प्लस फोर डी के। होगा या नहीं होगा? देखो ये ए होता है, second term A plus D होती है, third term A plus two D, ये ए प्लस थ्री डी, ये क्या होगी ए प्लस फोर डी। समझ में आ गई बात? दो तरीके बताऊंगा, जोन सा आपको अच्छा लगे वो कर लेना। तो यहां पे A five is equal to कैसे निकलेगा, ए की वैल्यू क्या है हमारी टू है फर्स्ट टर्म, प्लस में फोर इंटू डी की वैल्यू क्या थी वन बाई टू, टू से इसको कट करो, टू टू जा फोर, टू और टू क्या आ गया A five is equal to आ गया मेरा फोर। फिर हमें क्या निकालना है, ए सिक्स निकालना है, वो किसके इक्वल होगा ए प्लस फाइव डी के। जोन सी भी टर्म निकाल रहे हो ना, उससे एक कम होता है डी का मल्टीपल। तो यहां पे क्या निकलेगा, ए की value two plus five into one by two, तो ये क्या हो जाएगा यहाँ पे two plus five by two, LCM आएगा इसका कितना, यहाँ पे टू आएगा, टू टू जा फोर प्लस फाइव मतलब कितना आ गया नाइन बाई टू आ गया। ए सिक्स भी आ गया। ए सेवन कैसे निकलेगा, ए प्लस सिक्स डी करके, तो ए की value two plus six into one by two, two three जा सिक्स, थ्री और टू कितना आ गया फाइव। तो हमारी टर्म जो आ गई ए फाइव आ गई मेरी फोर, ए सिक्स आ गई मेरी कितनी आ गई बच्चों नाइन बाई टू, और ए सेवन जो आ गई वो आ गई मेरी फाइव। एक तो ये तरीका था। अब सुन लो दूसरा तरीका, जो सा अच्छा लगे वो कर लेना। फोर्थ टर्म हमारे पास जो है A four is equal to क्या थी सेवन बाई टू। फिफ्थ टर्म कैसे निकलेगी, A five is equal to seven by two plus D करके, तो क्या हो जाएगा seven by two plus one by two, तो कितना आ जाएगा ये एट बाई टू मतलब फोर आ गया। ए सिक्स निकालना है तो कैसे निकलेगा हमारा, ए फिफ्थ क्या आया हमारा फोर प्लस में वन बाई टू कर लेंगे, फोर टू जा एट और वन कितना आ गया नाइन बाई टू आ गया। ए सेवन कैसे निकलेगा, ए सिक्स में डी ऐड करेंगे, ए सिक्स कितना है नाइन बाई टू प्लस में डी कितना है वन बाई टू, इनको ऐड करेंगे तो हमारा यहाँ पे क्या आ जाएगा फाइव आ जाएगा, टेन बाई टू आएगा फाइव हो गया। तो यहाँ पे भी वही आ गई सीरीज फोर नाइन बाई टू और फाइव, ये नंबर आ गए हमारे three. This is the answer. मतलब जो भी टर्म हो ना इससे अगली निकालनी है, डी ऐड करते चले जाओ, बस ये काम करना होता है। समझ में आ गया थर्ड पार्ट भी। नेक्स्ट देखते हैं इसका फोर्थ पार्ट क्या है। फोर्थ पार्ट में हमें ये सीरीज गिवन है, यहां पे देखेंगे बच्चों पहले कॉमन डिफरेंस कैसे निकलेगा, A two minus A one, second term minus first term, second क्या है minus six minus of minus ten, तो कितना आ गया minus six plus ten is equal to क्या आ गया फोर। ठीक है, सेकंड देखते हैं फिर कॉमन डिफरेंस, A three minus A two करके। थर्ड टर्म और सेकंड टर्म का डिफरेंस देखते हैं कितना आएगा, minus two minus of minus six, कितना आ गया यहाँ पे हमारे पास आ गया minus two plus six, six में से टू गया वो कितना आ गया हमारा, ये भी फोर आ गया। ठीक है, तो यहां पे क्या है, ये एक एपी सीरीज है, तो यहां पे क्या लिखेंगे, दिस इज एन एपी। अब इसकी अगली तीन टर्म निकालनी है हमने। थर्ड टर्म यहां पे देखो ये फोर्थ टर्म तक है, तो A five is equal to किसके हो जाएगा मेरा, ए फोर प्लस डी, तो कितना हो गया, ए फोर कितना है टू प्लस डी कितना है फोर, तो कितनी आ गई सिक्स आ गई। फिर हमें ए सिक्स निकालना है तो किसके इक्वल होगा बच्चों, A five plus D. Fifth term क्या निकली थी, सिक्स प्लस फोर करेंगे तो कितना आ गया, टेन आ गया। फिर हमें ए सेवन निकालनी है, सेवन टर्म, तो ए सिक्स प्लस डी निकाल लेंगे। ए सिक्स टेन था, ten plus four is equal to क्या हो गया मेरा फोर्टीन। तो ये आ गई हमारी तीन टर्म सिक्स टेन और fourteen, this is the answer. और कॉमन डिफरेंस क्या आया था हमारा, D is equal to four. ये टू आंसर्स आ गए मेरे पास। आ गया ना समझ में, अब अब कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको, इजीली कर लोगे। नेक्स्ट देखते हैं इसका फिफ्थ पार्ट क्या है। फिफ्थ पार्ट में हमें दे रखा है three, three plus root two, फिर three plus two root two और फिर three plus three root two. Common difference check करेंगे A two minus A one करके, क्या आएगा यहाँ पे, ए टू क्या है सेकेंड टर्म थ्री प्लस रूट टू, इसमें से माइनस क्या करना है, फर्स्ट टर्म माइनस थ्री कर दिया, थ्री से थ्री घट गया तो कितना आ गया कॉमन डिफरेंस रूट टू आया। फिर एक और देख लेंगे हम, सेकंड ये third term minus second term करके थ्री प्लस यहाँ पे क्या लिखेंगे पहले A three minus A two, A three क्या है three plus two root two, minus करेंगे इसको तो माइनस का थ्री माइनस का रूट टू, थ्री से थ्री कट गया, टू रूट टू में से रूट टू गया तो हमारा क्या आ गया रूट टू आ गया। देखो यहाँ पे टू रूट टू का मतलब क्या है, रूट टू की दो टर्म है, यहाँ पे अकेला रूट टू है तो मतलब एक टर्म है, दो टर्म में से एक टर्म गया तो अकेला एक टर्म बचेगा रूट टू, तो कॉमन डिफरेंस सेम आ गया। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, d is equal to root two is same so it's an AP. तो ये हमारी क्या है, एपी है। अब हमें इससे अगली तीन टर्म और निकालनी है, ये ए फोर है तो A five is equal to क्या होगा बच्चों, ए फोर प्लस डी करके। फोर्थ टर्म में कॉमन डिफरेंस ऐड कर लेंगे तो क्या आ जाएगा यहाँ पे three plus three root two plus में रूट टू, तो कितना हो जाएगा यहाँ पे three plus four root two. देखो यहाँ पे ये वन माना जाएगा, थ्री और वन क्या हो गया फोर, और रूट टू हमारा ऐसे के ऐसे। फिर ए सिक्स देखते हैं, ए सिक्स कैसे निकलेगा, ए फाइव प्लस डी करके, पिछली टर्म में डी ऐड करते चले जाओ। फिफ्थ टर्म क्या निकली हमारी थ्री प्लस फोर रूट टू, इसमें हम डी ऐड करेंगे, डी कितना था रूट टू, तो ये क्या आ गया three plus five root two.
फिर ए सिक्स निक-, ए सेवन निकालते हैं तो किसके इक्वल होगा, A six plus D. A six कितना है बच्चों, three plus five root two plus में रूट टू, तो कितना हो जाएगा थ्री हमारा फिक्स, इसमें ऐड करेंगे तो ये सिक्स रूट टू, ये हो गया आंसर। आ गया ना समझ में? ऐसे करना है क्वेश्चन, कहीं आप डायरेक्ट बताओ, कुछ टीचर इसको शॉर्टकट में बताते हैं थोड़ा छोटा करके, वैसे करोगे ना एक आध नंबर कट जाएगा फिर आपका, ठीक है। ऐसे प्रॉपरली वे में करके दिखाना है आपको। नेक्स्ट देखते हैं इसका सिक्स्थ पार्ट क्या है। सिक्स्थ पार्ट में हमें गिवन है zero point two, zero point two two, zero point two two two, फिर जीरो पॉइंट फोर टाइम्स टू, ये हमें सीरीज गिवन है। इसके अंदर देखो बच्चों common difference d is equal to A two minus A one, A two की वैल्यू क्या है जीरो पॉइंट टू टू माइनस में zero point two, zero point two two में से जीरो पॉइंट टू गया हमारा तो क्या बचेगा, ये आएगा हमारा यहां पे जीरो पॉइंट जीरो टू, ठीक है। फिर देखते हैं कॉमन डिफरेंस थर्ड टर्म और सेकंड का, A three minus A two करके। थर्ड टर्म क्या है zero point two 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 minus में जीरो पॉइंट टू टू, तो ये डिफरेंस जो आएगा मेरा जीरो पॉइंट जीरो जीरो टू आएगा। अब यहां पे देखो कॉमन डिफरेंस सेम नहीं है तो यहां पे लिखेंगे हम d is not same, not same, so it's not a AP, not AP. अब ये एपी नहीं है तो हमें अगली टर्म निकालनी ही नहीं है। अब देखो इसका डिफरेंस कैसे लेते हैं, ये घटाने में सब्ट्रैक्ट करने में बच्चे गड़बड़ करते हैं। देखो ध्यान से, कोई से भी एक सब्ट्रैक्ट करके दिखाता हूं। ये देखो जीरो पॉइंट टू टू टू, इसमें से जीरो पॉइंट टू टू सब्ट्रैक्ट करना है। यहां पे देखो इसके नीचे कुछ भी नहीं है तो ये हमारा टू का टू रहेगा, टू में से टू गया जीरो, टू में से टू गया zero point zero, zero point zero zero two. ऐसे कर लेना गड़बड़ लगे तो आपको समझ में आ गया। कॉमन डिफरेंस सेम नहीं है तो ये हमारी एपी में नहीं है, इसकी हमें अगली सीरीज नहीं निकालनी है। अब इसके बाद देखते हैं अपना इसका सेवंथ पार्ट क्या है। सेवंथ पार्ट में हमें जो दे रखा है, यहां पे लाइन लगा लेंगे, सेपरेट करेंगे। सेवंथ पार्ट जो है वो है zero comma minus four comma minus eight comma minus twelve, ये वाला। अब यहां पे देखो ध्यान से, यहां पे हमें डी देखना है, second term A two minus A one, A two क्या है माइनस फोर, माइनस जीरो करेंगे तो कितना आ गया माइनस का फोर आ गया। फिर देखेंगे A three minus A two करके, तो minus eight minus of minus four, तो ये क्या हो जाएगा प्लस फोर, एट में से प्लस फोर गया तो माइनस फोर आ गया, कॉमन डिफरेंस सेम आ गया। तो d is equal to minus four is same so it's AP, it's an AP. Article भी ध्यान रखेंगे, इंग्लिश में एपी आएगा। अब यहां पे हमें नेक्स्ट टर्म निकालनी है, कौन सी, ए फाइव किसके इक्वल होगी बच्चों, ए फोर प्लस डी के। ए फोर क्या है हमारी, माइनस का ट्वेल्व और माइनस फोर कितना हो गया, माइनस का सिक्सटीन। ए सिक्स किसके इक्वल हो जाएगी, ए फाइव प्लस डी के। ए फाइव मतलब फिफ्थ टर्म अभी निकाली है, minus sixteen minus four, minus sixteen और माइनस फोर क्या हो गया, माइनस का ट्वेंटी। ए सेवन किसके इक्वल होगी, ए सिक्स प्लस डी के। ए सिक्स अभी निकाली, minus twenty minus common difference, तो क्या हो गया यहाँ पे माइनस का ट्वेंटी फोर। ये आ गई हमारी तीन टर्म। समझ में आ गया ना, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, अब इजीली आपको क्लियर हो रहा होगा। नेक्स्ट देखते हैं इसका एट्थ पार्ट क्या है। सारे के सारे पार्ट एक ही वीडियो में कवर करेंगे हम। माइनस का वन बाई टू, माइनस का वन बाई टू, माइनस का one by two, minus one by two. यहाँ पे डी देखते हैं A two minus A one करके। ए टू क्या है, माइनस का one by two, minus of minus one by two, first term भी यही है, तो कॉमन डिफरेंस क्या आ गया, जीरो। यहाँ पे दूसरा देखेंगे A three minus A two करके, यहाँ पे भी कॉमन डिफरेंस जो आएगा minus one by two minus of minus one by two is equal to क्या आ गया, जीरो। तो हमारी जो टर्म निकलेंगी ए फाइव किसके इक्वल होगी बच्चों, ए फोर प्लस डी के। ए फोर देखो हमारी क्या है, माइनस का वन बाई टू, इसमें जीरो ऐड की तो कितनी रहेगी, माइनस का वन बाई टू ही रहेगी। ऐसे ही ए फाइव भी हमारी माइनस वन बाई टू रहेगी और ए सिक्स भी हमारी माइनस का वन बाई टू रहेगी। This is the answer, क्योंकि कॉमन डिफरेंस कुछ है ही नहीं, जीरो है, तो जितना भी ऐड करते जाएंगे हमारा सेम ही रहने वाला है। क्लियर हो गया ये भी। नेक्स्ट देखते हैं इसका नाइन्थ पार्ट। नाइन्थ में हमें सीरीज क्या गिवन है, वन थ्री नाइन ट्वेंटी सेवन, ये सीरीज है। यहां पे भी हमें कॉमन डिफरेंस देख रहा है, डी इज इक्वल टू कैसे निकलेगा, A two minus A one is equal to three minus one कितना हो गया हमारा, टू आ गया। फिर कॉमन डिफरेंस देखेंगे third term minus second term में। थर्ड टर्म क्या हमारी nine minus three is equal to क्या आ गया बच्चों, नाइन में से थ्री गया सिक्स, कॉमन डिफरेंस सेम नहीं है, तो यहां पे क्या लिखेंगे, D is not same so it's not AP. तो ये हमारी एपी नहीं है, इसमें सीरीज हमें निकालनी नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं टेंथ पार्ट। हमें दे रखा है A two A three A four A, इस तरीके से। Common difference A two minus A one, second term minus first term, second term ये फर्स्ट टर्म ये, तो टू ए में से ए गया तो कितना बचेगा, ए आएगा। फिर कॉमन डिफरेंस देखेंगे हम A three minus A two करके, third term minus second term, third term कौन सी है ये, तो three A minus two A, three A में से टू ए गया तो हमारा कितना आ रहा है ए, कॉमन डिफरेंस सेम है, डी इज इक्वल टू क्या आ गया हमारा ए इज सेम, so it's AP. तो ये हमारी एपी सीरीज है। इसमें अगली टर्म निकालेंगे, ये फोर टर्म तक तो है हमारे पास, ए फिफ्थ निकालते हैं, कैसे निकलेगी, ए फोर प्लस डी करके। ए फोर मतलब फोर्थ टर्म क्या है, फोर ए, इसमें कॉमन डिफरेंस ए ऐड करेंगे तो क्या आ गया, फाइव ए। ए सिक्स कैसे निकलेगी, ए फाइव प्लस डी, मतलब पिछली टर्म में कॉमन डिफरेंस ऐड कर दो। फिफ्थ टर्म क्या थी, ए फाइव ए निकली है, इसमें ऐड ए ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा, सिक्स ए आ जाएगा। ए सेवन कैसे लिखेंगे, ए सिक्स प्लस डी करके। ए सिक्स देखो बच्चों क्या है हमारा, सिक्स ए प्लस में ए करेंगे तो सिक्स ए और ए कितना हो गया हमारा, सेवन ए हो गया। तो ये बन गई हमारी सीरीज, आगे ना समझ में, ठीक है। टेंथ पार्ट के बाद हम देखेंगे अपना इलेवेंथ पार्ट। इलेवेंथ में देखो क्या है, A, A square, A cube, A की पावर फोर। यहां पे कॉमन डिफरेंस कैसे निकलेगा, A two minus A one करके। तो क्या आएगा यहां पे, सेकंड टर्म क्या है, ए की पावर टू, फर्स्ट टर्म क्या है, ए। ये आ गया हमारे पास कॉमन डिफरेंस, और तो कुछ हो ही नहीं रहा। ज्यादा करोगे इसमें से क्या कर सकते हैं हम, ए कॉमन ले लेंगे, अंदर बच गया ए माइनस वन। फिर कॉमन डिफरेंस देखेंगे A three minus A two करके। थर्ड टर्म क्या है बच्चों, ए थ्री है, ए की क्यूब है माइनस ए की टू, इनमें से क्या कॉमन निकल गया, ए की पावर टू, अंदर बच गया ए माइनस वन। अब कॉमन डिफरेंस देखो सेम नहीं है, ये तो सेम है A minus one A minus one, यहाँ पे पावर वन है, यहाँ पे पावर टू है, कॉमन डिफरेंस सेम है नहीं है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, D is not same so it's not an AP. तो ये हमारी एपी सीरीज नहीं है, यही बताना था हमें। उसके बाद हम ट्वेल्थ पार्ट देखते हैं, इसका क्या है, under root two, under root eight, under root eighteen, under root thirty two. ध्यान से समझना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहां पे देखो common difference A two minus A one, A two क्या है बच्चों, यहां पे सेकंड टर्म अंडर रूट एट है, माइनस फर्स्ट टर्म क्या है हमारी, अंडर रूट टू है। अब यहां पे ध्यान देने वाली बात क्या है, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं इस क्वेश्चन के अंदर। देखो थोड़ा सा आगे हम निकालते हैं एक बार, A three minus A two, third term minus second term करते हैं। थर्ड टर्म क्या है, under root eighteen minus second term क्या है, अंडर रूट एट। अब आप ये कहोगे सर ये तो सेम है ही नहीं, तो ये हमारी एपी नहीं हुई, लिख के चले आते हैं, गड़बड़ हो जाती है। देखो रूट वाली टर्म को एट को मैं क्या लिख सकता हूं बच्चों, under root four into two लिख सकता हूं या नहीं, माइनस में रूट टू। अब ये ध्यान से देखो, फोर का अगर मैं रूट करूं तो बाहर क्या आएगा, टू बाहर आएगा, two root two minus root two, two root two में से रूट टू गया तो हमारा क्या बच गया, रूट टू बच गया।
अब कई बच्चे क्या करते हैं, रूट टू में से रूट टू सब्ट्रैक्ट करके जीरो कर देते हैं। नहीं, देखो ध्यान से, अगर मान लो आपको थ्री एक्स में से एक्स घटाना हो बच्चों, तो आप उसका आंसर क्या लिखते हो, टू एक्स तो लिखते हो। हमेशा न्यूमेरिकल वैल्यूज हमारी सब्ट्रैक्ट होती हैं, जो इसके साथ वैल्यू होती है वो फिक्स रहती है। तो ऐसे ही टू रूट टू में से वन रूट टू गया तो हमारा एक रूट टू बचेगा, वन रूट टू। समझ में आ गई ना बात? कंसेप्ट समझा करो, इसलिए Nexa Classes हमेशा कंसेप्ट पे फोकस करता है, रट्टाफिकेशन पे नहीं। अब यहां पे under root eighteen minus root eighty, root eight है, एटीन को क्या लिख सकता हूं मैं, अंडर रूट नाइन टू जा एटीन लिख सकता हूं, माइनस इसको फोर टू जा एट। ऐसे फैक्टर में करना है कि एक हमारा कंप्लीट रूट हो। नाइन का रूट कितना होता है बच्चों, थ्री, तो थ्री रूट टू बन गया, माइनस में यहां पे two root two, three root two में से टू रूट टू गया तो कितना बचा, रूट टू ही तो बचा। अब देखो कॉमन डिफरेंस सेम है या नहीं है, यहीं पे गड़बड़ होती है। ये क्वेश्चन इसीलिए देते हैं एग्जाम एग्जामिनर। तो यहां पे हमारा कॉमन डिफरेंस क्या आ गया, d is equal to root two, so it's AP. ये सेम है हमारा, same, so it's an AP. अब हमें निकालनी है अगली टर्म, ए फिफ्थ कैसे निकलेगी, ए फोर प्लस डी करके। ए फोर क्या है हमारा, अंडर रूट थर्टी टू प्लस में रूट टू कर देंगे, ठीक है। तो यहां पे देखो हमें क्या करना पड़ेगा, इसको ध्यान से करना है। अभी अंडर रूट थर्टी टू दे रखा है, अंडर रूट थर्टी टू को मैं कैसे ब्रेक करूंगा, अंडर रूट थर्टी टू को मैं कर सकता हूं यहां पे सिक्सटीन इंटू टू, तो ये क्या बन जाएगा मेरा फोर रूट टू प्लस में रूट टू, तो कितना आ गया मेरा फाइव रूट टू। फिर अगली जो टर्म आएगी ए सिक्स, वो क्या आ जाएगी सिक्स रूट टू, और ए सेवन जो आ जाएगी वो आ जाएगी सेवन रूट टू। अब समझ में आ गया। फोर्थ टर्म, ये फिफ्थ टर्म निकालनी थी, रूट थर्टी टू में रूट टू ऐड करेंगे, थर्टी टू को क्या लिख सकता हूँ सिक्सटीन इंटू टू, सिक्सटीन का रूट होता है फोर रूट टू हो गया ये, फोर रूट टू में रूट टू ऐड किया तो हमारा ये बन गया फाइव रूट टू, फिर आएगा सिक्स रूट टू, फिर आएगा सेवन रूट टू। नेक्स्ट देखते हैं इसका थर्टीन पार्ट। थर्टीन पार्ट में हमें दे रखा है under root three, under root six, under root nine, under root twelve, ये दे रखा है। यहां पे बच्चों ध्यान से देखो, फर्स्ट टर्म तो हमें कोई मतलब नहीं है, हमें कॉमन डिफरेंस निकालना है। क्या होता है A two minus A one करके, ए टू क्या है under root six minus under root three, ये आ गया। Common difference A three minus A two करेंगे। अब थर्ड टर्म और सेकंड टर्म का डिफरेंस देखेंगे, under root nine minus under root six. अब अंडर रूट नाइन को हम सिंप्लीफाई करें तो three minus under root six होगा, ये तो सेम नहीं है, तो नहीं है तो हमारा क्या हो जाएगा common difference, common difference is not same.
so it's not AP, not AP. तो ये हमारी एपी नहीं है। अब देखेंगे इसका फिफ्टींथ पार्ट और फोर्टींथ पार्ट क्या है। वन का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर, सेवन का स्क्वायर और ये सीरीज है। इसके अंदर हम डी देखेंगे कॉमन डिफरेंस कैसे निकलेगा, A two minus A one करके, second term minus first term, three की पावर टू माइनस वन की पावर टू कितना आ जाएगा। इसको बेशक से ओपन कर लो, सिंप्लीफाई कर लो, कितना होगा, थ्री की पावर टू कितना होता है बच्चों, नाइन माइनस वन कितना आ गया, एट आ गया। इन दोनों के बीच का डिफरेंस एट है। फिर कॉमन डिफरेंस देखेंगे third term minus second term का, थर्ड टर्म क्या है, थ्री की पावर टू है, ओ फाइव की पावर टू माइनस थ्री की पावर टू, फाइव की पावर टू कितना होता है, ट्वेंटी फाइव माइनस नाइन, तो कितना डिफरेंस आ गया, सिक्सटीन। कॉमन डिफरेंस सेम नहीं है तो यहां पे क्या लिखेंगे, D is not same so it's not AP. तो ये हमारी एपी सीरीज नहीं है। अगले में चलते हैं हम फिफ्टीन पार्ट, लास्ट पार्ट देखते हैं इसका। एक ही वीडियो में सारे पार्ट कवर कर दिए हमने, वन का स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर, सेवन का स्क्वायर और सेवन की पावर थ्री। ध्यान से देखना, यहां पे common difference d is equal to A two minus A one, तो ए टू क्या है हमारा, फाइव की पावर टू माइनस वन की पावर टू, फाइव की पावर टू कितना होता है, ट्वेंटी फाइव माइनस वन कितना आ गया, ट्वेंटी फोर आ गया। फिर डी देखेंगे third term minus second term का डिफरेंस, ए थ्री क्या है, सेवन की पावर टू माइनस फाइव की पावर टू, सेवन की पावर टू क्या होता है, फोर्टी नाइन, सेवन सेवन जो फोर्टी नाइन होता है, माइनस ट्वेंटी फाइव, तो कितना आ गया, twenty four. Common difference same है, d is equal to twenty four is same so it's AP. तो ये क्या है हमारी एपी सीरीज है। अब हमें क्या करना है, इससे अगली टर्म निकालनी है। नेक्स्ट टर्म कैसे हो जाएंगी हमारी, A fifth is equal to कैसे निकलेगी, ए फोर प्लस डी करके। ए फोर कितना है बच्चों, सेवन की पावर थ्री प्लस डी कितना है हमारा, ट्वेंटी फोर। इसको सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। सेवन की पावर थ्री कितना होता है हमारा, ये सेवन की पावर थ्री नहीं है, सेवेंटी थ्री है, seventy three, seventy three plus twenty four अगर हम करेंगे तो कितना हो जाएगा हमारा, नाइन्टी सेवन। ए सिक्स किसके इक्वल हो जाएगा, A five plus D is equal to किसके हो जाएगा हमारा, नाइन्टी सेवन प्लस ट्वेंटी फोर, तो कितना आ गया, वन ट्वेंटी वन आ गया। ए सेवन निकालना है तो ए सिक्स प्लस डी करेंगे, सिक्स टर्म में कॉमन डिफरेंस ऐड कर देंगे। सिक्स टर्म ये निकली है one twenty one plus twenty four is equal to क्या आ गया, वन फोर्टी फाइव। तो हमारी टर्म जो आ गई नाइन्टी सेवन, वन ट्वेंटी वन और one forty five. This is the answer. सभी के सभी पार्ट अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। कोई भी डाउट लगे आप स्क्रीनशॉट मुझे शेयर करेंगे, मैं आपकी हेल्प करूंगा। आप भी चैनल को ग्रो करने में हेल्प कीजिए। Thank you students for watching Nexa Classes video.